A very good evening to one and all, this is Devansh Lawat और आप देख रहे हैं life is awesome YouTube channel. क्या हाल है आप सबके? सामने आप देखें the catalina, ठीक है, ये बैंक्वेट हॉल है, रेस्टोरेंट है, सबसे टॉप पे रूफ टॉप कैफ़े है, बट वो शाम को ही खुलता है, इस समय बंद है। और इसके साइड में देखें ये रूबरू बैंक्वेट, तो बेसिकली सारी चीज़ें इन्हीं की है। अंदर पार्किंग भी है, स्पेशियस पार्किंग है। मैंने गाड़ी वहीं पार्किंग में पार्क करनी थी, लेकिन हुआ ये कि यहाँ बड़ा कुछ फंक्शन था, इवेंट था, तो अंदर पार्किंग स्पेस नहीं था, तो मैंने बाहर साइड में मंदिर है वहाँ पे आराम से, यहाँ Rohtak में इतनी टेंशन नहीं होती, आराम से पार्क कर दिया। इसका एड्रेस है the catalina, sector 4, Rohtak. Google maps पे आप डालेंगे बहुत आसानी से आपने पहुँच जाना है। एक दफ़ा मैं यहाँ पे आया था अपनी बच्ची की बर्थडे की, फर्स्ट बर्थडे का प्रिपरेशन की प्लानिंग करने, तो मैं इनसे कोटेशन वगैरह लेके गया था। तब मैं खैर रेस्टोरेंट में नहीं गया था, रेस्टोरेंट थर्ड फ्लोर पे है। आपको सारी चीज़ें दिखाता चलूँगा मैं। ये बड़ी खूबसूरत, बड़ी ही बेहतरीन जगह है। हाइजीन, साफ़ सफाई, मैनेजमेंट। यहाँ के जो रेस्टोरेंट मैनेजर थे थर्ड फ्लोर पे, आपको दिखेंगे वो स्वेटर से मैं पहने हुए ब्लू कलर के स्वेटर में। He was so humble, so polite, बात करके मज़ा आ गया। अब मैं खैर यूट्यूबर छोटा हूँ, मेरे व्यूज़ कम आते हैं, लेकिन मेरे को तजुर्बा बहुत है। मैं समझे कि ऑलमोस्ट हर दूसरे दिन ही बाहर खाता हूँ, तो बाहर खाना बड़ी चीज़ नहीं है, मतलब कहने का मतलब वो एक्सपीरियंस है बाहर का। तो ऐसी हॉस्पिटैलिटी सेक्टर में तो खैर लोगों को होनी चाहिए मोहब्बत से बात करना, अदब से, इज़्ज़त से पेश आना दूसरों से। तो कई जगह मिलते हैं मुझे, कई बार ऐसे लोग मिलते हैं तो बड़ा बड़ी खुशी होती है मिल के। अब वो मेरे उम्र के होते तो मैं गले मिल लेता हूँ, उनसे हाथ मिलाता अच्छे से, बट वो खैर मेरे फादर की उम्र के थे तो मैं उनसे गले तो नहीं मिल पाया। ये हम फर्स्ट फ्लोर पे थे, आइए थर्ड फ्लोर पे चलते हैं। आपको फर्स्ट फ्लोर पे इनका ग्राउंड फ्लोर पे पार्किंग है, साइड में भी पार्किंग है। फर्स्ट फ्लोर पे इनका जो बेसिकली वो सेटअप है पूरा, अगर आप कुछ प्लानिंग करते हैं, इवेंट प्लान करते हैं, तो वो स्पेस रेंट आउट करते हैं उस तरीके के लिए। तो थर्ड फ्लोर पे चलते हैं, देखें दूसरा आ गया, तीजी मंजिल आ गई, चलो चलते हैं। थर्ड फ्लोर पे ना छोटा सा इन्होंने बेबी सेक्शन भी बनाया हुआ है, which is very nice, specially for those parents who have small baby like us. तो मैं आपको दिखाता हूँ, पहले वही दिखा देता हूँ मैं आपको, आ जाए मेरे साथ, आइए प्लीज़ फॉलो मी। तो ये देखें आप, ये देखें, ये मम्मा और जियाना है, सोनिया और मेरी प्यारी सी बच्ची जियाना, मेरी प्यारी सी सोनिया, प्यारी सी जियाना। इस पर लिखा हुआ है 6 साल से छोटे बच्चों के लिए ही है, 6 साल से बड़े बच्चे कृपया करके इस पर ना चढ़ें। तो अगर आप 6 साल से बड़े हैं तो आप दूर खड़े होकर देखेंगे मेरी तरह, 6 साल से छोटे हैं आप जियाना की तरह, तो आप इस पर मौज मस्ती करेंगे यहाँ पे आके। ये बड़ा अच्छा सेटअप है, this is very nice, I really like it. बहुत बहुत कम जगह में देखता हूँ ऐसा कि ना कई रेस्टोरेंट्स पे जहाँ पे कि ऐसा ज़रूर होता है कि कई स्टाफ बेबी को ले लेते हैं ताकि आप आराम से खाना पीना खा सकें। अंदर का जो है बड़ा ही लेविश, बड़ा ही पॉश, बड़ा ही खूबसूरत, बड़ा ही हाइजीनिक, बहुत ही neat and clean, spotless जिसे कहते हैं ना, मतलब स्वच्छता में एकदम टॉप लेवल, आला दर्जे की चीज़ है ये। साफ़ सफाई में आप खुद आके देखेंगे ज़्यादा आप महसूस कर पाएंगे, चीज़ों को ज़्यादा अच्छे से देख पाएंगे। आप वीडियो के माध्यम से या मेरी आवाज़ पे तो आ, कितने लेवल तक का भरोसा किया जाए ना किया जाए वो तो मैं क्या बताऊं, बट आप खुद यहाँ आएंगे ना तो पाजी तुसी निराश होके नहीं जाओगे, ये बात पक्की होगी मेरी तरफ से आपको। अभी तो खैर एक ही टेबल ऑक्यूपाइड था, एक मैडम और बैठी थी, वो फिर जैसे ही हम आए वो थोड़ी देर में वो चली चली गई वहाँ से। तो ये तीसरे फ्लोर पे इसके ऊपर भी है रूफटॉप कैफ़े, बट वो 6 बजे के बाद खुलता है।
तो अभी बंद था तो इसलिए फिर मैं गया नहीं, वरना मैंने इनसे परमिशन लेके जाना था, ऊपर ऊपर भी शूट करना था। इसके करीब में ही कैसल ग्रे है, वो भी बहुत बेहतरीन रेस्टोरेंट है, उसका भी चैनल पे वीडियो डाला हुआ है मैंने। तो ये सामने मंदिर है, ठीक है, उसका भी वीडियो डाला हुआ है चैनल पे। मैं तो जहाँ जहाँ घूमते रहता हूँ, वीडियो शीडियो बनाते रहता हूँ, बस जेब से निकाला फ़ोन, वीडियो किया शूट, चाहे रेस्टोरेंट हो, चाहे कैफ़े हो, चाहे होटल हो, चाहे जिम हो, चाहे कुछ भी हो। ये मेरी मम्मा बैठी हुई है साथ में। अब Rohtak आता हूँ तो मैं ज़्यादातर मम्मी के साथ आता हूँ, और वाइफ और बेटी तो खैर वो तो मेरे हम सफ़र है, मेरे साथ ही हैं, हमेशा वो मेरे पास रहते हैं। आपको मेन्यू कार्ड दिखाते हैं, ज़रा मेन्यू से रूबरू कराते हैं, ठीक है। ये देखें आप, सामने मेन्यू है। ओ तेरी, ये तो पन्ना उल्टा पलट दिया मैंने, सॉरी, इसको ज़रा फ्लिप कर दें, ज़रा टर्न करते हैं, इस तरफ से दिखाते हैं। स्वागत है आपका the catalina hotel में, क्या बात है। ये देखें ज़रा, ये इनके शेफ़ है, हेड शेफ़ साहब। अब ये बताया हुआ है कि उनको 24 साल का तजुर्बा है, 7 साल इंटरनेशनल, इंडिया में 17 साल। और ये बाहर देखें इजिप्ट विजिप्ट यहाँ यहाँ था। पहले मुझे लगा ये होटल यहाँ यहाँ पे। आप मेन्यू देख सकते हैं, चाहे तो पॉज करके आप देख सकते हैं। सूप्स हैं, सैलड्स हैं, एपेटाइजर्स में देखें आप क्या कुछ है, कॉन्टिनेंटल हो गया, ठीक है। फिर यहाँ देखते हैं पिज़्ज़ा है, पास्ता है, स्टार्टर्स में क्या है, ये सोया चाप्स वगैरह भी हैं यहाँ पे मेन कोर्स में, कॉन्टिनेंटल में, ठीक है। यहाँ पे ये इंडियन मेन कोर्स हो गया, ये रायता एंड सैलड्स हो गया, ये सैंडविचेस हो गए, ठीक है। मीठे में नीचे डेजर्ट वगैरह है, यहाँ पे करीज़ हो गया, ये ब्रेड्स एंड रोटी हो गया, नान हो गया, प्लेन नान, बटर नान, ठीक है, प्लेन रोटी, इस प्रकार से साउथ इंडियन हो गया, प्लेन डोसा, मसाला डोसा, चीज़ डोसा, ठीक है। और ये इनका कंप्लीट ये हो गया, जैसे रूफ टॉप रेस्टोरेंट है, कॉन्फ्रेंस एंड पार्टी हॉल है, लग्जरी बुके है, बैंक्वेट है, रूम्स है, Phone Number आपको दिए हुए हैं आपके सामने, ठीक है, और कंप्लीट एड्रेस भी आपके सामने है। तो खूबसूरत जगह है, यहाँ आप आएंगे, मज़े करके जाएंगे, खूबसूरती से आप जो है ना अपना समय बिता के जाएंगे यहाँ से। ये जियाना आ रही है मम्मा की गोदी में, मम्मा मेरी प्यारी सी बच्ची, प्यारी सी जियाना, प्यारी सी सोनिया। जियाना वापस जा रही है उस प्ले सेक्शन में खेलना है उसको। ये हमने बेबी चेयर मंगाई हुई है, जियाना बैठी हुई है बेबी चेयर पे और अपनी मम्मा के हाथों से थोड़ा थोड़ा खा ली है। तो ये खाना हमने मंगवाया हुआ है, ऑर्डर किया हुआ है अभी, तो बस खाने लगे हैं। अब रोज़ खाते हैं तो हम बाहर हल्का फुल्का ही खाते हैं, क्योंकि रोज़ खाने वाला बंदा फिर मोटा छोटा हो जाना, दबा के खाएगा तो फिर ज़िंदगी के मज़े नहीं आते यार उस चीज़ में ना। तो ये सामने खाना शाना हम खा रहे हैं, इंजॉय कर रहे हैं, खाना ठीक है और जगह बहुत अच्छी है। Thank you for your valuable time.